नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। दोस्तों, यह जो वीडियो है पिटुनिया प्लांट का बीज लगाने से लेकर सैपलिंग प्लांट को ट्रांसप्लांट करने तक के अपडेट के साथ एक कंप्लीट वीडियो है, कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के साथ है। तो दोस्तों, पिटुनिया प्लांट का बीज लगाने के लिए आपको चाहिए होगा एक खाली बिस्किट का डिब्बा। सॉरी, आपके पास खाली बिस्किट का डिब्बा हो या फिर सीडलिंग ट्रे हो, जो भी है आपके पास एक मीडियम साइज़ का पोट, उसमें आप जो है इस पिटूनिया प्लांट का बीज लगा सकते हैं। लेकिन आप चाहें किसी डिब्बे का प्रयोग करें या पोट का, उसमें आपने जो है कुछ ड्रेनेज होल ज़रूर बनाने हैं, जैसे कि मैं इस डिब्बे में कर रहा हूँ छेद, ताकि एक्स्ट्रा पानी जो है ड्रेन आउट होता रहे। छेद करने के बाद मैंने दोस्तों डिब्बे को अच्छी तरह से मांज लिया है। अभी हम जो इसमें अपना पोटिंग सॉइल मिक्स भरेंगे, जिसमें हम अपना पिटूनिया का बीज लगाएंगे। पोटिंग सॉइल के लिए मैं यहाँ पर ले रहा हूँ दोस्तों ओनली वर्मी कंपोस्ट, जिसे केचुआ खाद कहते हैं। यह आपको नर्सरीज में जो है बड़ी आसानी से मिल जाएगी। तो दोस्तों मेरे पास वर्मी कंपोस्ट है तो मैं वर्मी कंपोस्ट में पिटूनिया का बीज लगाने जा रहा हूँ। आपके पास वर्मी कंपोस्ट नहीं है, कोकोपीट है, तो आप कोकोपीट में भी सेम तरीके से लगा सकते हैं, या फिर आप जो है ओनली सैंड में भी सेम तरीके से बीज जो है पिटूनिया का लगा सकते हैं। तो मैं यहाँ पर वर्मी कंपोस्ट का यूज कर रहा हूँ। वर्मी कंपोस्ट को इस तरह से आपने अच्छे से डिब्बे में भर लेना है या फिर पोट में। आप यदि सिर्फ वर्मी कंपोस्ट में बीज को बीजते हैं तो इस तरह से आपने वर्मी कंपोस्ट को दबाकर भरना है। इसके बाद फिर से हम थोड़ी सी वर्मी कंपोस्ट जो कि बारीक है उसको हम इस तरह से डालेंगे, लेकिन इसको हमने दबाना नहीं है। हमने पहले ही वर्मी कंपोस्ट को दबा दिया है जितना दबाना था, अब इसको हमने दबाना नहीं है। आप यदि कोकोपीट में बीज बीजते हैं तो भी आप सेम तरीके से ही करेंगे। ये आप देख सकते हैं पिटूनिया के बीज जो हैं काफ़ी हेल्दी बीज हैं। अब इन पिटूनिया के बीज को हमने इस मिट्टी के ऊपर बिखेर देना है। तो दोस्तों पिटूनिया का बीज काफ़ी ज़्यादा बारीक होता है, तो इसलिए जो है कोशिश करें कम से कम बीज जो है छिड़कने की। तो इस तरह से बीज को आपने जो है मिट्टी के ऊपर बिखेर देना है। कोकोपीट में बीजते हैं तो भी आप सेम तरीके से बीज सकते हैं, या फिर आप जो है सैंड में बीजते हैं तो भी सेम तरीके से बीज सकते हैं। इसके बाद दोस्तों बीज बिखेरने के बाद आपने भरपूर मात्रा में पानी देना है। पानी देने के बाद आपने इस ट्रे को ग्रीन नेट के नीचे रखना है। आप सितंबर, अक्टूबर, नवंबर मंथ तक कभी भी पिटूनिया का बीज लगा सकते हैं, यदि रात का टेम्परेचर जो है वह 25 या फिर 25 से नीचे का है तो आप जो है अगस्त में भी बीज इसका लगा सकते हैं, यदि नाइट टेम्परेचर जो है 25 है। इसके बाद दोस्तों हम इस डिब्बे का जो ढक्कन है उसको बंद कर देंगे। ऐसा करने से जो है बीज जल्दी जर्मिनेट होगा, क्योंकि दोस्तों मॉइस्चर जो है वह जल्दी से ख़त्म नहीं होगा और अंदर जो ह्यूमिडिटी लेवल बनेगा उससे जो है बीज जल्दी अंकुरित होकर बाहर निकल आएगा। ये है दोस्तों फर्स्ट अपडेट हमारे पिटूनिया सीडलिंग प्लांट का, जो कि 11 दिन का है।
यदि आप सितंबर मंथ में लगाते हैं पिटूनिया के बीज तो सात से दस दिन में जर्मिनेट होकर जो है बीज बाहर निकल आते हैं। यदि आप अक्टूबर मंथ में लगाएंगे तो पंद्रह से बीस दिन का समय लगेगा और यदि आप नवंबर मंथ में बीज लगाते हैं तो पच्चीस से तीस दिन का समय भी लग जाएगा पिटूनिया का बीज उगने में। और जब दोस्तों बीज जो है अंकुरित होकर इस तरह से बाहर निकल आए तब आपने जो है ढक्कन को बंद नहीं करना है या फिर पोट को किसी भी पॉलीथीन से कवर नहीं करना है। ये है दोस्तों सेकंड अपडेट जो कि बाईस दिन का है। अभी आप देख सकते हैं पिटूनिया के जो प्लांट हैं, सैपलिंग प्लांट काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहे हैं। ये है दोस्तों तीसरा अपडेट जो कि थर्टी थ्री डेज़ का है। थर्टी थ्री डेज़ में आप देख सकते हैं हमारे पिटूनिया के जो सैपलिंग्स हैं वह रेडी हैं ट्रांसप्लांटेशन के लिए। इन सैपलिंग्स को अब हम उखाड़ कर जो है किसी भी अन्य मीडियम साइज़ के पोट में जो है ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो आप चाहो तो इस तरह के डिब्बे में जो है पिटूनिया के सीड लगाते हैं तो आपको जो हंड्रेड परसेंट बहुत ही अच्छा जर्मिनेशन रिजल्ट मिलने वाला है। तो हम इन सैपलिंग्स को अब इन छः इंच बड़े पोट में और पॉलीथीन में जो है ट्रांसफ़र करने वाले हैं। सैपलिंग उखाड़ने से पहले थोड़ा पानी ज़रूर डाल लें और सैपलिंग को प्लांट को जो है बिल्कुल नीचे से जड़ के पास से पकड़कर खींचना है। तो इस तरह से आपकी जो पेटूनिया की सैपलिंग है वह बाहर निकल आएगी। आप इसकी जड़ें देख सकते हैं कितनी बेहतरीन जो है जड़ें हैं। सैपलिंग प्लांट को पोट में लगाने के लिए इस तरह से आपने एक गड्ढा करना है और गड्ढा करने के बाद सैपलिंग प्लांट की जो जड़ है उसको आपने इस तरह से मिट्टी में दबा देना है। तो इस तरह से आप जो है पिटूनिया की सैपलिंग्स लगा सकते हैं। इस समय जो मिट्टी बनाई है इसमें सैंड, गार्डन सोल और कंपोस्ट तीनों को बराबर मात्रा में लेकर जो है मिट्टी तैयार की गई है। तो सैपलिंग प्लांट को इस तरह से लगाने के बाद भरपूर मात्रा में पानी देना है और पार्शियल सन में या फिर ग्रीन नेट के नीचे ही जो है सप्ताह भर के लिए पोट को रख देना। उसके बाद आप फुल डे की सनलाइट वाले स्थान पर रख सकते हैं। यदि आपके मन में कोई सवाल हो तो कमेंट करिए, मैं जितनी जल्दी होगा रिप्लाई देने की कोशिश करूँगा। Thanks for watching, happy gardening.